तो हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पर। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करने के लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर आप चैनल में नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। लाल कलर का बटन आपको दिख रहा होगा, उसको क्लिक कीजिए और साथ में बेल को दबाना ना भूलिएगा ताकि आप हमारे नोटिफिकेशन रिसीव कर पाओ।
दोस्तों मैं चाहूँगा आप प्लीज़ इस वीडियो में कम से कम दस शेयर कीजिए, ठीक है। चाहे तो आप शेयर फेसबुक में कर सकते हो या आप कहीं भी टेलीग्राम के माध्यम से भी शेयर कर सकते हो, लेकिन प्लीज़ वीडियो को शेयर करके जाना अगर आपको कुछ सीखने को मिलता है। और लाइक और डिसलाइक करके आप हमें बता सकते हो कि ये वीडियो हमने अच्छा बनाया गंदा बनाया। दोस्तों एक बार दोबारा से आपके लिए एक पेनी स्टॉक लेके आया हूँ जो करेंटली बाईस पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा है। ये स्टॉक मैं रडार में रख रहा था, लेकिन नीचे किसी ने कमेंट किया था, तो कमेंट के बाद जब मैंने चार्ट में जाके देखा उसको, तो वो स्टॉक एक अच्छा पैटर्न बना रहा है मेरे लिए। मैं रिपीट कर देना चाहता हूँ, जो भी मैं आपको चीज़ें देता हूँ वो एक एजुकेशन पर्पज़ के लिए होता है। मैं जो बाय करता हूँ वो अपने रिस्क को ध्यान रखते हुए बाय करता हूँ, तो मैं कभी भी आंखें बंद करके ऐसा नहीं बाय करता जो मेरे रिस्क से भी ज़्यादा हो। आपके साथ शेयर करूँगा उस स्टॉक के value, P and L share करूँगा, शेयर होल्डिंग पैटर्न शेयर करूँगा और देखेंगे चार्ट में स्टॉक कैसे हमें बतला रहा है कि कितने रुपए का टारगेट रहेगा, हमें किस प्राइस पर एंट्री करनी है और कब एग्जिट करना है। ये सब चीज़ें आपको पेनी स्टॉक में बहुत ज़रूरी होता है। अगर तो जैसे पास्ट में मैंने कुछ वीडियोस आपके साथ शेयर करे, हमें कुछ स्टॉक्स में अच्छी रिटर्न मिल रही है और मिली भी है। तो मैं एग्जांपल के तौर पे कुछ शेयर बता देता हूँ। ये जो अभी आपको मैं होल्डिंग दिखा रहा हूँ, ये दिखाने का पर्पज़ ये है कि आप इसमें कुछ सीखो, ठीक है। बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं, मुझे पता है बहुत सारे लोग अच्छे कमेंट भी करते हैं, गंदे कमेंट भी करते हैं। लोग जब बात को बिना सुने कमेंट करते हैं तो उसमें थोड़ा दुख होता है। देखो बहुत सारे लोग कहते हैं जो पेनी स्टॉक आप दे रहे हो, आप पेनी स्टॉक क्यों दे रहे हो? कोई बोलता है कि ये जीएसएम कैटेगरी के हैं, कोई बोलता है शेयर होल्डिंग पैटर्न बर्बाद है, कोई बोलता है इन स्टॉक का फ्यूचर नहीं है, कोई बोलता है इन स्टॉक का प्रॉफिट एंड लॉस बिल्कुल भी नहीं है, तो आप इस स्टॉक को रेट सजेस्ट और रिकमेंड क्यों करते हो? तो मैं भाई सिंपल बोलता हूँ कि मैं जो स्टॉक रिकमेंड कर रहा हूँ उसके पीछे का एक लॉजिक होता है। लॉजिक वो चार्ट में मुझे दिखता है, मैं आपके तब शेयर करता हूँ। तो ये जो मैंने आपको स्टॉक अभी दिखा रहे हैं महाकॉब जैसा आपको दिख रहा है, ये दो तीन महीने पहले रिकमेंड किया था, अभी हमें one eighty eighty eight percent के रिटर्न दे रहा है, राइट। अब मैं आपको इसमें छोटा सा सीखने वाली चीज़ क्या है, सीखने वाली चीज़ इसमें ये है कि ये स्टॉक हमें जब सत्तावन पैसे का इसने हाई लगाया था लास्ट टाइम, वहाँ से गिर के पचास पैसे आया था, राइट। तो वो सात पैसे का जो था वो लोअर सर्किट में आ गया था स्टॉक। लेकिन आपको समझना पड़ेगा जो सात परसेंट का जो सर्किट था, मैंने आपको क्लियर कहा था कि ये लोअर सर्किट एक फेक सर्किट होगा, ये दोबारा से ऊपर जा सकता है, और वही हुआ, ये स्टॉक दोबारा से अब रैली ऊपर की तरफ लेके जा रहा है। क्योंकि आप ना वॉल्यूम को चेक करो, जब भी अगर लोअर सर्किट लगता है, मैं आपको थोड़ा सा टिप दे देता हूँ, जब भी लोअर सर्किट लगता है तो आप वॉल्यूम को चेक किया करो। अगर वॉल्यूम बहुत ज़्यादा है जब लोअर सर्किट लग रहा है तो भाई सोच विचार करने का वक्त है। अगर लोअर सर्किट जब लग रहा है और वॉल्यूम बहुत कम है तो समझ जाओ जो आपके जो प्रमोटर्स है या जो स्टॉक को चलाते हैं वो आपके साथ गेम खेल रहे हैं। तो आप सिर्फ अपने इसमें वॉल्यूम को ध्यान दिया करो जब भी किसी स्टॉक में लोअर सर्किट लगता है, ठीक है। अगर किसी स्टॉक में लोअर सर्किट लग रहा है तो उसमें वॉल्यूम को नज़र रखा करो। एक चीज़ ध्यान देने वाली होती है सिर्फ वॉल्यूम, क्योंकि पेनी स्टॉक में और कुछ नहीं होता है, सिर्फ दो चीज़ें होती है। एक होता है किस प्राइस में एंटर कर रहे हो जो एकदम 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 लो प्राइस होना चाहिए, और दूसरा एक दूसरी चीज़ होती है वॉल्यूम। उस वॉल्यूम को आप डेफिनेटली नज़र रखा करो, वॉल्यूम के बिना पेनी स्टॉक में कुछ नहीं है, ठीक है। तो इसमें अभी अच्छी रिटर्न मिल रही है। बाकी आपको याद होगा नाइसा कॉप भी, नाइसा कॉप में भी हमें वन एट, एक सौ अठारह परसेंट रिटर्न मिल रही है। ये भी वीडियो के माध्यम से अपडेट किया था। पीएमसी फिन आपको पता है लास्ट टाइम आपको अपडेट किया था मेरे ख्याल से पंद्रह दिन पहले, ये हमें सेवेंटी एट परसेंट की रिटर्न दे रहा है। इसने मेरे ख्याल से नाइन्टी सिक्स परसेंट की रिटर्न हमें दे के गया है, हाई लगा के गया है, वहाँ से गिर रहा है और बहुत सारे लोग पैनिक हो रहे हैं। अब वो पैनिक क्यों हो रहे हैं मैं आपको समझा देना चाहता हूँ, क्योंकि होता क्या है दोस्तों, मैं जिस प्राइस में आपको जब बोलता हूँ बाय करने के लिए तो बहुत सारे लोग ना बोलते हैं यार ये तो स्टॉक उन्नीस पैसे में ये, ये ऊपर नहीं जाने वाला, लोग ऐसे बोलते हैं। लेकिन जब वो स्टॉक उन्नीस पैसे तीस पैसे हो जाता है, एग्जाम्पल के तौर पर अलका, ठीक है, अलका आपको याद होगा उन्नीस पैसे के आसपास मैंने एक वीडियो बनाया है, तो बहुत लोगों ने कमेंट भी किया कि अरे ये स्टॉक तो नहीं जा सकता, लेकिन अब तीस पैसे हो गया तो लोग अब तीस पैसे में उसको बाय कर रहे हैं। और सबसे बड़ी मिस्टेक लोग यही करते हैं कि जब जिस प्राइस में मैंने आपको बोला है उसमें थोड़ा ट्रस्ट करके थोड़ा पैसा लगा दो, हज़ार पाँच सौ रुपये यार खोने के लिए कुछ नहीं, हज़ार पाँच सौ रुपये लगा दो जो आप सुट्टा दारू सिगरेट में उड़ा देते हो। इसमें से मैं बता रहा हूँ, इसमें से एक ना एक स्टॉक multibagger होगा, हंड्रेड परसेंट होगा, कोई ना कोई स्टॉक होगा, ठीक है। इसलिए मैं कह रहा हूँ आप छोटा सा अमाउंट लगा दिया करो। और लोग यहाँ गलती क्या करते हैं, जैसे पीएमसी, पीएमसी का एग्जांपल ले लो, चौंतीस पैसे में मैंने सजेस्ट किया था या तैंतीस पैसे में भी किया था, तो लोगों ने वहाँ तो बाय नहीं किया। आपको मौका मिला था बाय करने का, बहुत अच्छे तरीके से मौका मिला था, कम से कम एक हफ्ते दो हफ्ते स्टॉक वहीं ट्रेड कर रहा था। फिर स्टॉक जब ऊपर बढ़ने लगा तो लोगों ने चालीस पैसे पैंतालीस पैसे में भी बाय किया है, किसी किसी ने साठ पैसे में भी बाय किया है। तो आप लोग यही गलती करते हो, जिस प्राइस में बोला गया उसमें एंट्री करने का प्रयास करा करो। अगर आपको उस प्राइस में एंट्री नहीं मिली है तो भाई उसमें एंट्री मत किया करो, भूल जाओ स्टॉक को फिर, ठीक है। एक और चीज़ ध्यान रख लेना, जो भी आप बाय और सेल करते हो मार्केट में तो अपना रिस्क को ध्यान रखते हुए किया करो। लोगों को अपना रिस्क नहीं पता होता है। एक लाइन ध्यान याद रख लेना, before calculating your profit always think about risk first. Profit calculate करने से पहले अपना लॉस को कैलकुलेट किया करो। लॉस को क्या देखा करो कि पहले आपका लॉस कितना है उस ट्रेड में या उस होल्डिंग में, ठीक है। तब आगे सोचा करो कि आपको ट्रेड पंच करना है या नहीं करना है, आपको होल्डिंग करनी है नहीं करनी है। अगर आपको लॉस पता है तभी एंट्री किया करो, अगर नहीं पता लॉस तो भाई मत किया करो एंट्री, चुपचाप मार्केट को देखो फिर। तो ये छोटा सा ज्ञान देना था आपको। अब आगे लेके चलता हूँ, इस पॉइंट को भी आप ध्यान रखना, जो भी मैं पेनी स्टॉक दे रहा हूँ या तो हीरो होंगे या जीरो होंगे, ठीक है। लेकिन ज़्यादातर मैं जो देखता हूँ, देखो हंड्रेड परसेंट की रिटर्न और टू हंड्रेड परसेंट की रिटर्न आपको आराम से आ जाएगी जो पेनी स्टॉक मैं आपको देता हूँ। लेकिन शर्त है कि जिस प्राइस में मैंने आपको बोला है एंट्री करने के लिए, और साथ में पेशेंस, पेशेंस टाइम लगेगा, किसी किसी स्टॉक को आने में एक साल भी लग सकता है, दो साल भी लग सकता है, ठीक है। अब मैं सीधे लेके चलता हूँ आपको हमारा स्टॉक की तरफ। हमारा आज का penny stock of the day कौन सा रहेगा जो भी बाईस पैसे का ट्रेड कर रहा है, तो एक बार उसका नाम जान लेते हैं। दोस्तों जो स्टॉक का नाम है वो प्रीसीजन है, ये आपका बीएसई में लिस्टेड है। बीएसई का कोड और नाम, पूरा जो नाम होगा मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उपलब्ध करा दूंगा, वहाँ से आप देख लेना। और इसका जो बीएसई कोड होगा आप, वो भी आपको मिल जाएगा वहाँ से। बहुत सारे लोग कहते हैं सर इस स्टॉक को हम बाय नहीं कर पाते, और मैंने एक वीडियो भी बनाया कि आप कैसे इसको ज़ीरोधा में बाय कर सकते हो स्टॉक को, उसका वीडियो आपको नीचे मिल जाएगा, आप गूगल कर लेना या यूट्यूब में सर्च मार लेना T O T P Vivek Rana, जिससे, जिसके माध्यम से आप इस पेनी स्टॉक को बाय कर पाओगे ज़ीरोधा में, अप स्टॉक में। तो उस वीडियो को देख लेना जिन्होंने नहीं देखा है। चार्ट लेफ्ट में आपको वीकली चार्ट दिख रहा है और राइट में आपको मंथली चार्ट दिख रहा है। तो देखो वीकली चार्ट में आपको मैं आपको समझा ये देना चाहता हूँ कि फर्स्ट टाइम ये स्टॉक ऐसा नहीं है कि ये आपका बाईस पैसे बीस पैसे ट्रेड कर रहा है। लास्ट टाइम अगर आप देखोगे तो दो हज़ार तेरह और चौदह के आसपास ये सेम प्राइस में ट्रेड कर रहा था, जो उन्नीस पैसे के आसपास निकल के आता है। तो इसका मतलब पास में भी स्टॉक ने सेम परफॉर्मेंस करी है, मतलब इसमें है स्टॉक में दम है कि हाँ ये नीचे से पेनी स्टॉक से नीचे से एक जंप कर सकता है, और इसने जब जंप कर सकता है देख सकते हो इसने उन्नीस पैसे से दो रुपये दस पैसे का ही लगाया। मतलब अगर आप कैलकुलेट करोगे तो इसने रिटर्न आपको दी है ऑलमोस्ट हज़ार परसेंट की, मोर देन हज़ार परसेंट की रिटर्न दी है इसने। लेकिन मैं ये नहीं कहता हूँ कि हज़ार परसेंट सोच छोड़ो, आप two hundred percent, three hundred percent, four hundred percent, five hundred percent पर प्रॉफिट बुक कर लो, ठीक है। मतलब देख सकते हो आपके सामने है कि हाँ इसने आपको रिटर्न दी है पास में। अगर आप स्टॉक ने पास में दी है तो क्या पता वो वो आगे भी उसको रिपीट कर सकता है, क्योंकि आपको पता है stock market में पैटर्न रिपीट होते हैं, मतलब कि हर चीज़ रिपीट होती है। दो हज़ार आठ का फॉल आया था, दो हज़ार बीस में भी फॉल आया, मतलब हर चीज़ की एक रिपीट होती है। कभी भी मार्केट एक ऊपर एक वे में नहीं जाती है, उसको नीचे आना पड़ता है, ठीक है। तो आना पड़ता है, तो जब वो नीचे आएगा तो वहाँ देखना पड़ेगा कि हमें सपोर्ट कहाँ लेता हो, तो हमें सपोर्ट निकालने पड़ते हैं। तो अब मैं आपको सपोर्ट दिखाता हूँ उसका। तो अगर आप ध्यान से देखोगे मंथली चार्ट भी खोला हुआ है, तो आप ध्यान से देखो मैंने एक लाइन ड्रॉ करी है, तो ये जो लाइन ड्रॉ करी है इसमें अगर आप देखोगे तो ये उन्नीस पैसे का इसका लो था, ठीक है। और जो ये दो हज़ार उन्नीस में नीचे आया है, तो अगर आप ध्यान से देखोगे इसने जो ये, ये जो लो बनाया है, ये जो एरिया भी दिख रहा है आपको, ये एरिया मतलब इसने सेम प्राइस उन्नीस पैसे और बीस पैसे का लो लगाया, मतलब जो इसका लास्ट दो हज़ार तेरह चौदह का जो आपका सपोर्ट था, मतलब लो था, ये स्टॉक उसको भी नहीं तोड़ पाया। मतलब उस प्राइस में बड़े बायर्स एक्टिव एक्टिवेट हैं। और देख सकते हो लास्ट मोर देन डेढ़ साल से, दो हज़ार उन्नीस से, ठीक है, ऑलमोस्ट दो साल का पीरियड है ये। दो साल के पीरियड में स्टॉक एक रेंज में ट्रेड कर रहा है जो निकल के आता है उन्नीस पैसे से लेके बाईस तेईस चौबीस पैसे। तो कुछ ना कुछ तो बात होगी ना भाई, एक रेंज में स्टॉक क्यों ट्रेड कर रहा है? सोचो यार, आप खुद सोचो, जिस स्टॉक के प्रॉफिट बहुत कम है, स्टॉक का फ्यूचर मेरे ख्याल से धुंधला है, और कंपनी ने तब भी ये सब चीज़ें होने के बावजूद भी कंपनी ने अभी तक इंसॉल्वेंसी फाइल नहीं करी है। सोचो, लेकिन तब भी कंपनी इंसॉल्वेंसी फाइल नहीं कर रही है, वो मार्केट में ट्रेड करने में लगी है, मतलब मार्केट में उसका अस्तित्व है। तो कुछ ना कुछ रीजन या कुछ ना कुछ बात होगी इस स्टॉक में जिस वजह से प्रमोटर्स ने अभी तक इंसॉल्वेंसी फाइल नहीं करी है, और उसी वजह से मुझे लगता है कि आपको स्टॉक को रडार में रखना चाहिए। ये आपको फ्यूचर में एक अच्छी रिटर्न दे सकता है। एटलीस्ट ये साठ पैसे, अगर आप बाईस पैसे में बाई करते हो तो साठ पैसे तो आराम से जा सकता है, ठीक है। साठ पैसे तो मुझे दिख रहा है, वहाँ तक तो आप वेट कर सकते हो। बाकी आप अपनी स्ट्रैटेजी भी इसमें लगा सकते हो। बाकी मेरी जो स्ट्रैटेजी रहेगी, अगर मैं इसको बाईस तेईस पैसे में एंट्री करता हूँ, मैक्स टू मैक्स बाईस और तेईस पैसे, उससे ज़्यादा नहीं, तो मैं क्या करूँगा, पचास पैसे में पहले वन एक्स का प्रॉफिट बुक करूँगा, मतलब अपनी इन्वेस्टमेंट कैपिटल खींच लूँगा मार्केट से, फिर प्रॉफिट मार्केट में रहने दूंगा और वेट करूंगा। ये आपको जो दो रुपये दिख रहा है, ये दो रुपये दस पैसे, मुझे लगता है ये दो रुपये दस पैसे ये ब्रेक हो सकता है। प्राइस एक्शन और चार्ट ये कह रहा है कि दो रुपये दस पैसे डेफिनेटली ब्रेक हो सकता है। तो दो या दो रुपये दस पैसे के ऊपर जब ये सस्टेन करेगा तब मैं इस स्टॉक से एग्जिट करूंगा, उससे पहले नहीं करूंगा। या तो मेरा पैसा जीरो होगा या मेरा पैसा अच्छा बनेगा इसमें, ठीक है। अब मैं ये नहीं कहता हूँ कि भाई आप इसमें एक लाख रुपए दो लाख रुपए लगा दो, नहीं, ये गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है। छोटा सा अमाउंट लगाओ, ठीक है, छोटा सा अमाउंट लगाओ, हज़ार पाँच सौ रुपये, ऐसा अमाउंट जो आप सो, सोचो कि किसी को, किसी भिखारी को अप, आपने दान दे दिया, या भगवान में मंदिर में चढ़ावा चढ़ा दिया दिया या बीड़ी सुट्टा दारू में जो आप उड़ा देते हो, वो आप एक दिन कम करके आपने यहाँ लगा दिया, ठीक है। तो वो अमाउंट आप यहाँ लगा सकते हो, हज़ार दो हज़ार रुपये, इससे ज़्यादा नहीं। अब आप सोचोगे मैं पाँच हज़ार लगा दूँ, दस हज़ार रुपये लगा दूँ, वो जस्टिफाई नहीं होगा, ठीक है। आप ऐसा अमाउंट लगाओ जो आपकी कैपिटल का एक परसेंट हो या आपकी सैलरी का कुछ एक छोटा सा भाग हो, जिसको अगर आप खो खो जाए ना तो आपको दुख ना हो, ऐसा अमाउंट लगाओ। ये थोड़ा ना कि आप दस हज़ार रुपये बीस हज़ार रुपये लगा दोगे। दस हज़ार बीस हज़ार रुपये लगाने के लिए भी मेरे पास स्टॉक्स है, वो मैं आपको इसी चैनल के माध्यम से अपडेट कराता रहता हूँ। अब आप लोग उसको बाय तो करते नहीं हो। जैसे मैंने आपको सिप्ला दे रखा है, मैंने आपको बहुत सारे स्टॉक दे रखे हैं, मैंने आपको दस रुपये के नौ रुपये के स्टॉक दे रखे हैं, जो आपको पाँच पाँच छः छः दिनों के अंदर ही सात सात सत्तर सत्तर परसेंट की रिटर्न दे रहे हैं, तो आप उनमें भी अपना पैसा डाइवर्सिफाई कर सकते हो। अब आपके ऊपर बात है ना, आप मेरी बात सुनोगे या नहीं सुनोगे वो आपके ऊपर बात है। अगर मेरी आप बात सुनते हो तो भाई बहुत बढ़िया, नहीं सुनते तब भी बहुत बढ़िया है, ठीक है। तो भाई मेरे हिसाब से ये स्टॉक वर्थ है, पैसा इसमें लगा सकते हो बाईस तेईस पैसे में, ये डेफिनेटली आपको अच्छी रिटर्न दे सकता है। चार्ट के अकॉर्डिंग मेरे हिसाब से स्टॉक बहुत बढ़िया लग रहा है, आप इसको बाय करके चल सकते हो। चार्ट के अकॉर्डिंग मैं इसे दस में से दस नंबर देना चाहूँगा। बाकी फंडामेंटल के अकॉर्डिंग मैं स्टॉक में इतना अच्छा वर्थ नहीं है, मैं पहले बोल देता हूँ। शेयर होल्डिंग पैटर्न इसका इसमें मात्र तेरह परसेंट है, जो बहुत कम है, और कंपनी ने हाल फिलहाल में अच्छा खासा प्रॉफिट शो नहीं किया, लॉस मेकिंग कंपनी है। बाकी जनरल पब्लिक इसमें भर भर के है, और कंपनी का फ्यूचर जैसे मैंने बताया धुंधला है। सिर्फ चार्ट के माध्यम से मुझे लग रहा है स्टॉक अच्छा मुझे दिख रहा है, तो आप मेरे हिसाब से अगर आप चाहो तो अपनी रिसर्च में ऐड कर लेना भाई। मैं डेफिनेटली इसमें कुछ ना कुछ बाय करूंगा। अगर कुछ भी समझ आया है तो डेफिनेटली लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो, कमेंट कर सकते हो, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना, और साथ में बेल को भी दबाना ना भूलना। प्लीज़ अगर हो सके तो वीडियो में शेयर कर देना, कम से कम दस शेयर तो करके जाओ यार वीडियो में, ठीक है। और लाइक भी कर दोगे तो बहुत अच्छा होगा मेरे लिए। और ऐसे अगर वीडियोस आपको चाहिए पेनी स्टॉक के ऊपर तो डेफिनेटली नीचे कमेंट करो, मैं वीडियोस बना दूंगा। मेरे पास बहुत बतेरे स्टॉक्स है, मैं अभी आपको दिए भी नहीं है। बहुत स्टॉक तो साला अस्सी अस्सी परसेंट ऊपर हो गए, मैंने आपको नहीं दिए हैं। मैं इसलिए नहीं देता हूँ यार कि आप लोगों का ना पैसा नुकसान नहीं होना चाहिए। बस मुझे पता है कि बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं सिर्फ स्वाद लेने के लिए, मज़े लेने के लिए, लेकिन भाई देखो मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी एक उस लोगों के लिए है जो लोग जेनुअनली मेरा चैनल फॉलो करते हैं, तो मैं उनके लिए वीडियोस बनाता हूँ, ठीक है। यहाँ तक अगर आपने देखा है तो एक छोटे टिप दे रहा हूँ, तो किसी को नहीं देता हूँ। अगर आपने देखा है वीडियो यहाँ तक तो निफ्टी के चार्ट में बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि मार्केट गिरेगी, निफ्टी का पी सैंतीस चल रहा है, मार्केट बाउंस बैक कर जाएगी। तो मैं आपको एक छोटा टिप एडवाइस दे रहा हूँ, निफ्टी के चार्ट में एक मूविंग एवरेज लगा लेना अट्ठासी का, ठीक है, क्लोजिंग बेसिस में। जब वो मूविंग एवरेज के नीचे डेली में वो क्लोज कर दे, ठीक है, आप अपना पोर्टफोलियो या कुछ भी आपके पास है सेल कर देना, ठीक है। अभी पूरा पोर्टफोलियो सेल मत करो, जब उसके नीचे क्लोज कर दे तब कर देना, ठीक है। उसमें आपको दिखेगा कि उसी मूविंग एवरेज में निफ्टी ने एक बार सपोर्ट भी लिया है, जो तो हमारा यही होगा कि जब वो उस मूविंग एवरेज के नीचे क्लोज करेगा तब मार्केट डेफिनेटली एक क्रैक करेक्शन करेगी। अगर जब तक वो मूविंग एवरेज के ऊपर मार्केट है निफ्टी, तब तक समझ जाओ भाई ये ना एक तरह का ये एक कंसोलिडेशन है, मतलब मार्केट हज़ार पॉइंट ऊपर जाती है तो तीन सौ तीन सौ पॉइंट का करेक्शन करती है, तो वो एक कंसोलिडेशन फेज है बस, ठीक है। जब तक उस मूविंग एवरेज के नीचे क्लोज नहीं कर देती है तब तक आप अपने सेल मत करना, ठीक है। ये थोड़ा छोटा सा टिप है जिन्होंने वीडियो अंत तक देखा है। चलो मिलता हूँ आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, thank you so much, safe trading, happy trading, peace out, bye bye.